तुला राशी राशी चक्र के साथवे नमबर की राशी होती है दोस्तों जिसका राशी चीन एक तराजू होता है तो ऐसे कौन से दस अद्भुद गुण हैं चलिए आए जानते हैं इस वीडियो के अंतरगत यदि आप मेरे इस चैनल पर नए आए हैं तो इससे आप सबस्क्राइब जरूर कर लीजे दोस्तों और पास में लगे बैल आइकोन को भी क कारण तुला राशी वाले जातकों में यह गुण भी पाया जाता है अर्थात यह बहुत ही विवस्तित होते हैं और अपने आपको बैलेंस रखते हैं और यह न्याय प्रेयर भी होते हैं दोस्तों जो सही है वे सही है और जो गलत है वे गलत है इनके नजरिये से यह हमेशा अपना पराया को छोड़कर न्याय का साथ देते हैं इनका दूसरा अदबुद गुण यह है कि तुला राशी का राशी स्वामी शुक्र देवता होता है इसलिए तुला राशी वाले जात्कों को खुबसूरत चीजे बहुत पसंद होता है यह हर चीज में खुबसूरती पसंद करते हैं और इन्हें अपने आपको खुबसूरत रखने का भी बहुत शौक होता है दोस्तों खास तोर से तुला राशी वाले महिलाई को सजने समझने का बहुत शौक रहता है तता जहां भी यह रहते हैं उस इस्तान को सुन्दर और मनमोहद बनाने में यह निरंतर व्यस्त रहते हैं दोस्तों इनका तीसरा अद्बुद गुण यह है कि तुला राशी एक वायू तत्व राशी है वायू तत्व की प्रधानता इनके कारण इनके व्यावार में भी जलकती है इनका व्यावार बहुती सरल और सौम्य होता है इनका अच्छा तत्व सरल सभाव सबके लिए एक जसा होता है तुला राशी वाले जातक किसी में भी भेदबाव करना बिलकुल भी पसंद नहीं करते हैं दोस्तों इसी प्रकार इनका चौथा अदबुद गुण यह है कि इनका सिक्स सेंस बहुती एक्टिव होता है कहने का मतलब यह है कि जल्दी से ही दूसरे व्यक्ती के मन की बात को पढ़ लेते हैं इनके सामने यदि किसी बात को चुपाने की कोशिश भी की जाए तो वे व्यर्थ हो जाती है यह सही बात का पता लगा ही लेते हैं यह इनका एक बहुती अलोखिक गुण माना जाता है दोस्तों इनका पांचवा गुण यह है कि तुला राशी वाले जातक समाज तता परिवार में मरियादों में रहकर काम करते हैं यह ऐसा कोई भी काम नहीं करते हैं जिससे इनके परिवार तता समाज को ठेस पहुचे समाज में कैसे रहना है और किस तरीके से सबको आपस में जोड कर रखना है इने बहुती अच्छी तरीके से आता है दोस्तों इनका छटा अथभुद गुण यह है कि तुला राशी वाले जातक बहुती बुद्धिमानी होते हैं और यह दयालू सभाव के होते हैं सबको खुशी से जीवन जीने की बहुत अधिक प्रोथसाइत यह लोग करते हैं इनका मानना यह है कि जीवन मिला है तो उसे खुशी से जीओ और जीने दो इनका साथवाँ गुण यह है कि शुक्र ग्रह की प्रदानता के कारण भीड में से भी यह अलग दिते हैं क्योंकि इनका कपड़े पहनने का तरीका बात करने का तरीका खड़े रहने का तरीका चलने का तरीका सब कुछ परफेक्ट होता है दोस्तों इसी प्रकार आठवा इनका गुण यह है कि धन समपत्ति मामलों में ये बहुत ही भगशाली होते हैं यदि इनकी जन पत्रिका के अंतरगत शुक्र स्वेराशी में हो या फिर उच्च में हो तो जीवन की सारी सुख सुविदाएं इनको मिलती है जीवन में किसी भी चीज की कमी इने कभी भी नहीं रहती क्योंकि शुक्र ग्रह सुख सुविदाओं का ग्रह माना जाता है हमारी जन पत्रिका के अंतरगत लेकिन यदि इनकी जन पत्रिका के अंतरगत शुक्र ग्रह नीच का हो जाए या फिर गलत घर में उसका आ सकती है दोस्तों इसी प्रकार नवा गुण इनका यह है कि तुला राशी वाले जातक एक से अधिक दोस्त बनाते हैं और मित्रता भी यह पूरी इमानदारी से निभाते हैं मित्रों के साथ घूमना फिर्णना मोज मस्ती करना इन्हें बहुत अधिक पसंद होता है और इन् अनुसार कार्यों में बैलेंस जीवन साती को पसंद करते हैं प्रेम संबंद तता विवा संबंद में यह सफल रहते हैं तुला राशी वाले जातक को सुन्दर व्यावहार और सबका ध्यान रखने की आदत इन्हें सदे विवा पश्याद भी खुस रखती हैं दोस्तों यह अब सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए दोस्तों और आपके जीवन में कोई परेशानी हो तो उसे आप मुझे कमेंट्स के तौरा पूछ सकते हैं मैं उसका जवाब आपको अवश्य दूंगी दोस्तों तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए झाल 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 झाल